जय हिंद दोस्तों, मैं हूं कृष्णा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आज का दौर स्मार्टफोन और कंप्यूटर का दौर है और स्मार्टफोन रोटी, कपड़ा, मकान के साथ साथ हमारी मूलभूत आवश्यकता बन गई है। हमारा काफ़ी टाइम mobile, कंप्यूटर और टैबलेट पर स्पेंड होता है, जिससे इसकी स्क्रीन का हमारी आँखों पर बुरा प्रभाव होता है। डिस्प्ले कोई भी हो, हमारी आँखों को नुकसान होता ही है। इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान करने वाली लाइट होती है ब्लू लाइट। ऐसे में स्मार्टफोन कंपनियां आपके mobile में पहले से ही blue light filter, reading mode या आई प्रोटेक्शन मोड उपलब्ध कराती हैं। अगर आपके स्मार्टफोन में यह पहले से नहीं है तो आप प्ले स्टोर में जाके ब्लू लाइट फ़िल्टर को इंस्टॉल करके उसे एक्टिवेट कर सकते हैं। ब्लू लाइट फ़िल्टर को एक्टिवेट करने के बाद आपके mobile की स्क्रीन पर पीलापन बढ़ जाता है, जिससे ब्लू लाइट फ़िल्टर होता है और हमारी आँखों को कम नुकसान होता है। इसका मतलब यह नहीं कि आप टेंशन फ्री होके स्मार्टफोन को कंटिन्यू चलाते रहें। स्मार्टफोन से हमें बहुत सारे नुकसान होते हैं, सिर्फ ब्लू लाइट फ़िल्टर से ही बचाव हमारी आँखों के लिए बचाव नहीं है। इसके लिए आपको तीन रूल फॉलो करने होते हैं, जिसमें से तीसरा सबसे मेन है और दो बेसिक रूल्स हैं। वो रूल्स को मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने की कोशिश करूँगा। पहला रूल तो यह कि आप स्मार्टफोन को कंटिन्यू ना चलाएं, बीच-बीच में आप, आप अपनी आँखों को आराम दें, पलकें झपकाते रहें। कभी-कभी होता है कि कोई भी फ्री फायर, पबजी या बहुत सारे गेम्स होते हैं, उसमें कंटिन्यू बिजी रहते हैं, आँखों की पलकों को बहुत कम झपकते हैं। इससे हमारी आँखों में ड्राइनेस आ जाती है, आँखें लाल हो जाती हैं और आँखों में जलन पैदा होती है। तो आप अपनी आँखों को बीच-बीच में आँखों की पलकों को झपकते रहें। दूसरा रूल यह है कि आप अपने mobile और आँखों के बीच काफ़ी डिस्टेंस मैनेज करके रखिए। अगर आप कंप्यूटर चला रहे हैं तो इसमें तो काफ़ी डिस्टेंस होता है, लेकिन mobile में भी आप काफ़ी डिस्टेंस लेने के बाद ही स्मार्टफोन को चलाएं। तीसरा और सबसे मेन रूल यह है कि आप ट्वेंटी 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 रूल को फॉलो करें। ट्वेंटी ट्वेंटी रूल क्या होता है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप 20 मिनट के लिए कंप्यूटर या mobile को चलाने के बाद 20 सेकंड के लिए 20 फीट की दूरी पर कोई वस्तु को ध्यान से देखिए, फोकस करिए। इससे आपकी आंखों में जलन और लाल आंखें नहीं होती हैं, ड्राइनेस नहीं आता है, आपके आंखों को आराम मिलता है।
अगर आप कहेंगे कि आ, मेरा रूम छोटा है, 20 फीट की दूर पर नहीं देख सकते हैं, तो आप इसकी जगह खिड़की के बाहर भी किसी 20 फीट दूरी को फोकस कर सकते हैं, या 20 सेकेंड के लिए आप अपनी आँखों को बंद करके रिलैक्स दे सकते हैं। अगर आप यह तीनों रूल को फॉलो करते हैं तो mobile या कंप्यूटर से होने वाली नुकसान से आपकी आँखों को बचाया जा सकता है।